नमस्कार मैं हूँ रमेश कुमावत और आप देखना सुरू कर चुके हैं मेरा यूट्यूब चैनल मिस्टर रिपोर्टर भारत के लिए आर्थिक जगत में बड़े लंबे अर्शे के बाद एक अच्छी खबर देखने को मिली है भारत अब दुनिया का दूसरा बड़ा मैनुफेक्चरिंग हब बन गया है इसमें बड़ी बात जो है वो ये कि भारत ने अमरीका को पीछे चोड़ा है वो भी मैनुफेक्चरिंग के मामले में हालांकि पहले पाइदान पर अभी भी चाइना ही बना हुआ है अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये manufacturing होती क्या है manufacturing की सीधे सब्दों में और आसान सब्दों में हम बात करें तो यानि की कच्चे माल से तैयार मालिया पक्का माल किस तरह से जो तैयार होता है उस मामले में भारत अब दुनिया का दूसरा बड़ा देश बन गया है पहले पाइदान पर चाइना हुआ करता था और दूसरे पर अमरीका हुआ करता था लेकिन अब इस साल जो global manufacturing risk index जो आया है 2020 का उसके मताबिक भारत दूसरे नमबर पर आ गया है इसमें जो index जारी किया गया है उसके मताबिक भारत में जो कामकाज का माहूल है वो बहतर हो रहा है इसके अलावा जो लागत प्रतिस्प्रदा है यानि कि जो भी यहां पर companyya है उनकी जो लागत आती है उस मामले में भारत अपनी स्थति को सुधार रहा है रियल एस्टेट सलाकार कुसमें एंड वेकफिल्ड की ओर से जारी ग्लोबल मैनुफेक्चरिंग रिस्क इंडेक्स 2021 के मताबिक चीन दुनिया का सबसे आकरसक मैनुफेक्चरिंग हब बना हुआ है पिछले साल की रिपोर्ट में अमरीका दूसरे और भारत तीसरे स्थान पर था यह इंडेक्स यूरोप अमरीका और एसिया प्रसांत के 47 देशों में से वेस्विक मैनुफेक्चरिंग के लिए आकरसक जगों का आकलन करता है रिपोर्ट के मताबिक दुनिया में सबसे अधिक मांग वाले मैनुफेक्चरिंग गनतव्यों में अमरीका तीसरे, कनाडा चोते, चेक गनराज पांचवे और इंडोनेसिया छटवे स्थान पर है इंडेक्स के ताजा अंकडों से पता चलता है कि अमरीका और एसिया प्रसांत शेत्र के मुकाबले मैनुफेक्चर्ज भारत में अधिक रूची दिखा रहे हैं आपको बता दें कि भारत की कुल कमपनियों में 20% कमपनियों की है लेकिन जुलाई के आपको से ये मालूम चला है कि अब इसकी हिस्सेदारी बढ़कर 21% हो गई है बीती जुलाई में भारत में कुल 15,499 कमपनियों रेजिस्टर हुई जिनमें से 21% जो कमपनियों थी वो मैनुफेक्चरिंग फिल्ड से थी जिससे ये अनुमान लगाया जा रहा है और आकड़ों के मताबिक ये कहा जा रहा है कि भारत में मैनुफेक्चरिंग के लिए इस्तियां और जो चीजें हैं वो आसान हो रही है सुलब हो रही है